स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ अपना खास प्रोग्राम लेकर एक बार फिर से हम हाजिर हैं। हम हमेशा यही कहते हैं कि आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, क्योंकि असली धन हमारा स्वास्थ्य ही है। लेकिन अभी ये लगने लगा है कि भागदौड़ भरी ज़िंदगी में हम अपने स्वास्थ्य को बहुत पीछे छोड़ आए हैं और बाकी कामों में हम बहुत ज़्यादा आगे निकल गए हैं। और ये बाकी कामों में आगे निकलने की वजह से हमारी हेल्थ हमारे लिए शायद सेकेंडरी भी नहीं रही है, बल्कि सबसे अंत में पहुंच गई है और बहुत सारी बीमारियों ने हमें आकर घेर लिया है। हर रोज़ कई तरह की नई नई बीमारियों के बारे में भी सुनने को हमें मिल रहा है। बीपी, शुगर और हमारी हड्डियों से जुड़ी हुई समस्याएं, ये तो मुझे लग रहा है कि बहुत पुरानी बीमारियां हो गई हैं। लेकिन आजकल के समय में भागदौड़ भरी ज़िंदगी में और इतनी सारी नई बीमारियां आ गई हैं कि जब हम सुनते हैं तो हैरान हो जाते हैं। और इनमें से एक बीमारी है प्रोस्टेट कैंसर, जिसके बारे में हम आज बात करेंगे dr Varinder Sagar जी से, जो कि यूरोलॉजिस्ट हैं, हमारे साथ खास तौर पर जुड़े हैं इस खास समस्या के बारे में बातचीत करने के लिए। सर, पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
और ये बात सच्ची लग रही है कि बहुत सारी बीमारियों ने हमें घेर लिया है, तो आज हम खास तौर से प्रोस्टेट कैंसर के बारे में बात करेंगे। तो आप सबसे पहले बताइए कि ये एग्जैक्टली क्या है।
नमस्कार जी, मेरा नाम Varinder Sagar है। मैं एक यूरोलॉजिस्ट और जेनिटो यूरिनरी ऑन्कोसर्जन हूँ। मैं आज आपके साथ कुछ कैंसर प्रोस्टेट के बारे में बात करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मैं आप सभी का धन्यवाद करता हूँ कि आपने अपना कीमती समय निकाला और आपकी टीम का भी धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने हमें ये मंच दिया ताकि हम अपनी बात आप तक पहुँचा सकें। ये मंथ हम कैंसर प्रोस्टेट को डेडिकेट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम बात करना चाहेंगे कि ये प्रोस्टेट है क्या। प्रोस्टेट एक ऑर्गन है जो कि मेल्स के अंदर पाया जाता है। इसका आकार जो है वो 15 से 18 ग्राम तक हम लेके चलते हैं। ये अखरोट जैसी शेप का होता है और इसकी जो लोकेशन है ये शरीर में जहाँ पे हमारा ब्लैडर है, यानी कि जो हमारी पेशाब की ग्रंथि है जहाँ पे वो ख़त्म होती है, उसके आगे जहाँ पेशाब की पाइप शुरू होती है, इसकी लोकेशन वहाँ पर होती है। इसका फ़ायदा यही रहता है कि जो हमारे शुक्राणु होते हैं ये उनकी क्वालिटी को इम्प्रूव करने में हेल्प करता है। उम्र के साथ साथ हमारे शरीर में कुछ बदलाव आता है, हमारे हार्मोन्स में कुछ चेंजेस आती हैं जिसके कारण इसका साइज़ बढ़ने लग पड़ता है। साइज़ बढ़ता है तो हमें यह भी डर लगता है कि शरीर के अंदर कोई गिल्टी बढ़ रही है तो उसके अंदर कैंसर के लक्षण ना हो।
तो यदि तो वो उम्र के साथ बढ़ रहा है तो हम उसको सिंपल बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया लेकर चलते हैं, यानी उसके अंदर कैंसर के लक्षण नहीं हैं। लेकिन यदि उसके अंदर कैंसर के लक्षण है तब हमें उसको कैंसर के हिसाब से ट्रीट करना पड़ता है।
जी, आ, तो डॉक्टर साहब इसके फंक्शंस क्या रहते हैं बॉडी में, आ, कैसे ये आगे कार्य करता है और इसकी परसेंटेज क्या रहती है, क्या परसेंटेज है इस प्रोस्टेट कैंसर की लोगों में?
कैंसर प्रोस्टेट एक काफ़ी कॉमन कैंसर है। देखा जाए तो लोगों में near about second common cancer ये आता है। पहला कैंसर हम लंग कैंसर को लेके चलते हैं और यदि हम जनगणना में देखें तो मेल्स के अंदर हर सातवें लोग में एक प्रोस्टेट कैंसर का मरीज हो सकता है और 38 से 40 लोगों में ये कैंसर का कारण डेथ होती है जो कि प्रोस्टेट के कारण होती है। और ये एज जो इसकी हम देखते हैं वो सिक्सटीज़ टू सेवेंटीज़ के बीच बीच में काफ़ी कॉमनली पाया जाता है। कुछ रेसेस में भी हम देखते हैं, जैसे कि अफ्रीकन एशियंस में या वाइट अमेरिकन्स में इसकी तुलना काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है। 60% नियर अबाउट इसकी जो तुलना है वो आम लोगों के कंपैरेटिवली ज़्यादा पाई जाती है। तो इसलिए इसका एनवायरमेंटल facts भी काफ़ी काउंट करते हैं।
जी, डॉक्टर साहब ने जैसे कि बताया है कि साठ साल की उम्र से लेकर सत्तर साल की उम्र के लोगों के बीच में ये बढ़ता है, लेकिन हम इसके साथ साथ ये भी पूछेंगे कि इसके क्या कारण रहते हैं कि एज बढ़ने के साथ साथ साठ से सत्तर साल की उम्र के बीच के मेल मेंबर्स में ये बढ़ता है, उसका सर क्या कारण है कि इस उम्र में ये बढ़ता है?
इसके कई रिस्क फैक्टर्स हमने देखे हैं, जैसे कि सबसे जो कॉमन हम देखते हैं वो है जेनेटिक्स। जेनेटिक्स यानी कि आपके पूर्वजों में यदि उसके जो जीन्स हैं उनको यदि कोई कैंसर है तो काफ़ी प्रतिशत काम आपके आने वाली जो पीढ़ियाँ हैं उनमें कैंसर होने का चांस बढ़ सकता है। नियर अबाउट 15% चांस होता है कि यदि आपके बड़ों में ये कैंसर है तो आने वाली नस्लों में ये दिक्कत कर सकती है। उसमें ये भी देखा गया है यदि जितना क्लोज आपका रिलेटिव होगा और जितनी जल्दी उसकी एज की प्रेजेंटेशन होगी तो आप में भी वो चीज़ें होने का चांस ज़्यादा है। तो हम ये भी चाहते हैं कि यदि किसी के पूर्वजों में ये कैंसर है तो वो आने वाले टाइम में जब वो बड़े होते हैं बच्चे, मेल्स मेंबर्स, उनको भी अपना कुछ टेस्ट करवाने चाहिए ताकि ये कैंसर जल्दी से जल्दी पकड़ा जा सके। ये तो हम जेनेटिक्स की बात कर रहे हैं। इसके अलावा और भी कई कारण हैं कि यानी कि आपके एनवायरमेंटल फैक्टर्स कहाँ के रहने वाले हैं। जैसे कि मैंने बताया कि कुछ वाइट अमेरिकन्स में इसके चांसेस ज़्यादा होते हैं। साथ ही साथ यदि हम धूम्रपान करते हैं, स्मोकिंग करते हैं, तब भी इसके चांस बढ़ सकते हैं। आपकी अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ रहती है तब भी इसके चांस बढ़ते हैं। साथ ही साथ यदि आपकी कैल्शियम की कमी रहती है, विटामिन डी थ्री की कमी रहती है, तो इसके इंक्रीज़ होने का चांस बढ़ जाता है। यदि किसी को प्रोस्टेट की इन्फेक्शंस बार बार रहती हैं, एस टी डीज़ रहती हैं, तब भी देखा गया है कि कैंसर की तादाद उन लोगों में ज़्यादा पाई जाती है। अल्कोहल का भी सेवन इस चीज़ को बढ़ा सकता
जी आ, तो ये तो बहुत सारे फैक्टर्स जो हैं वो डॉक्टर साहब ने बताए हैं कि किस वजह से प्रोस्टेट कैंसर जो है वो हमारे अंदर पैदा होता है, मेल मेंबर के अंदर बढ़ता रहता है। लेकिन हम इसके लक्षण भी डॉक्टर साहब से पूछेंगे कि कैसे पता चले कि किसी को ये बीमारी हो गई है, किसी को प्रोस्टेट कैंसर जो है वो हो गया है, खासकर बढ़ती उम्र में, क्योंकि बढ़ती उम्र में और बहुत सारी बीमारियाँ डॉक्टर साहब जो हमें घेर रही होती हैं, तो कैसे पता चलता है कि किसी को इस बीमारी के लक्षण हैं?
है। ये देखा गया है कि जो कैंसर के जो लक्षण हैं आम तौर पर यही होते हैं कि भूख लगनी कम हो जाना, या दर्दें रहना, या आपका वेट लॉस होना, तो ये कैंसर के लक्षण हैं। साथ ही साथ यदि हम प्रोस्टेट के स्पेसिफिक लक्षण की तरफ चलें तो इसके लक्षण वही होंगे जो कि एक बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया, यानी कि उम्र के साथ यदि प्रोस्टेट बढ़ता है, वो जो दिक्कतें करता है मेल्स के अंदर, वही दिक्कतें कैंसर में हो सकती हैं। जैसे कि वो भी मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताना चाहूँगा कि यदि आपको प्रोस्टेट के कई लक्षण जैसे कि पेशाब बार बार जाना पड़े, रात को आपको बार बार पेशाब उठना पड़े, पेशाब की धार बारीक आए, जोर लगाना पड़े पेशाब करने के लिए, या पेशाब आप कर रही हैं तो धार टूट रही है, चल रही है, फिर टूट रही है, चल रही है, बार बार आपको पेशाब की इन्फेक्शंस हो रही हैं, पेशाब की रुकावट हो रही है, या पेशाब आपका बिल्कुल बंद हो जाए, आपको इमरजेंसी में जाना पड़े, पाइप लगवानी पड़े, पेशाब के रास्ते खून आना, या जब आप पेशाब करने लगे हैं तो पेशाब की शुरुआत करने में आपको काफ़ी दिक्कत लगे, तो ये जो सारे लक्षण हैं ये प्रोस्टेट कैंसर के भी हो सकते हैं और उम्र के साथ बढ़े हुए कैंसर के भी हो सकते हैं। तो हमें कुछ टेस्टों के साथ ही इन चीज़ों को डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है कि ये लक्षण सिंपल बिनाइन प्रोस्टेट के हैं, यानी जो उम्र के साथ प्रोस्टेट बढ़ा हुआ है, या कैंसर के हैं।
जी डॉक्टर साहब, जैसे कि आप बता रहे हैं कि बहुत सारे कारण हैं इसके, तो आजकल के टाइम में हमारी डाइट भी बहुत ज़्यादा चेंज हो गई है। मतलब हम हेल्दी खाना तो खा नहीं रहे हैं, ज़्यादा फोकस जो है वो यंगस्टर्स जंक फूड पे कर रहे हैं, मेल हो चाहे फीमेल हो, लेकिन हम इस समय मेल मेंबर्स में प्रोस्टेट कैंसर की बात कर रहे हैं, तो क्या हमारी डाइट भी जो है वो इस कैंसर को प्रभावित कर रही है इस समय में?
तो ये देख रहे हैं जो यंग जनरेशन है, यदि वो डाइट की तरफ नहीं ध्यान देती तो कुछ आने वाले टाइम में ये दिक्कतें बढ़ती हैं जो कैंसर का रूप ले सकती हैं। तो स्पेसिफिकली यदि हम देखा जाए कि कौन सी डाइट का वो कोई खास रोल अभी तक नहीं पाया गया, लेकिन यदि हमें इसी डाइट के कारण आने वाले टाइम में ब्लड प्रेशर रहता है, शुगर हमारी बढ़ती है, तो हमारे कुछ इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर्स होते हैं जो बढ़ जाते हैं, जो कि कैंसर को प्रमोट कर सकते हैं। तो इसलिए मेरी तो यही राय रहेगी कि आप जंक फूड से दूर रहें, स्मोकिंग से छुटकारा पाएँ और साथ ही साथ अल्कोहल का सेवन ना करें। ये सभी चीज़ें करने के कारण हमारे आने वाले टाइम में चाहे वो प्रोस्टेट का कैंसर है, चाहे शरीर का कोई भी कैंसर है, वो बढ़ सकता है। तो इन चीज़ों का आपको ख्याल रखना चाहिए।
जी डॉक्टर साहब, हम ट्रीटमेंट की तो बात करेंगे ही करेंगे, लेकिन इसकी स्टेजेस की बात पहले करेंगे, क्योंकि कभी-कभी हमें पता ही नहीं चलता है और पेशेंट जो है वो लास्ट स्टेज तक पहुंच जाता है। तो कौन-कौन सी इसकी स्टेजेस हैं और कैसे पता चल जाए कि हम इस स्टेज पर पहुंच गए हैं और हमें जल्द से जल्द इसका ट्रीटमेंट चाहिए?
तो अब जैसे हमने symptoms के बारे में तो बात कर ली, जो भी पेशेंट के लक्षण है वो हमने बात कर ली। यदि हमने स्टेजेस पे आना है तो हमें पहले कैंसर को डिटेक्ट भी करना है। डिटेक्ट करने के लिए हमें कुछ उसकी इन्वेस्टिगेशंस भी चाहिए। तो इन्वेस्टिगेशंस में ये है कि जब भी हमारे पास पेशेंट आता है तो हमने उसके लक्षण देखने हैं, पेशेंट की दिक्कतें क्या हैं, पेशाब की दिक्कतें तो पेशेंट ने बता दी। फिर हम पेशेंट का एग्जामिनेशन करते हैं, जिसमें हम उसके पेट का एग्जामिनेशन, जेनिटेलिया का एग्जामिनेशन चेक करते हैं, उसके हर्निया की साइट्स देखते हैं, पेशाब के रास्ते का लिंग के पार्ट को देखते हैं, साथ ही साथ हम उसके रेक्टल एग्जामिनेशन करते हैं, यानी कि स्टूल के रास्ते को एग्जामिन करते हैं। जो प्रोस्टेट है उसकी लोकेशन जो है वो हम स्टूल के रास्ते से डिटेक्ट कर सकते हैं, और वो यदि उम्र के साथ बड़ा है तो उसकी प्रेजेंटेशन अलग होगी, उसकी फील अलग होगी। लेकिन यदि उसके अंदर कोई कैंसर के लक्षण है तो हो सकता है उसके अंदर गिल्टियाँ पड़ी हों, वो हम जब स्टूल के रास्ते उसको चेक करेंगे तब हमें वो चीज़ महसूस होती है। और यदि ये सब कुछ देखने के बाद हमें इस चीज़ का शक पड़ता है कि ये प्रोस्टेट की दिक्कतें हो सकती हैं या इसके अंदर कैंसर के लक्षण हो सकते हैं, तो हम कुछ इन्वेस्टिगेशंस कराते हैं, जिसमें हम रूटीन इन्वेस्टिगेशन जो ब्लड की होती हैं, शुगर की होती हैं, किडनीज की होती हैं, वो तो करवाते ही हैं। साथ ही साथ हम पेशेंट का स्कैनिंग कराते हैं, जिसमें हम प्रोस्टेट की डिटेल इवेल्युएशन देखते हैं, वो देखने में कैसा है, उसका साइज़ कैसा है, प्लस पेशाब करने के बाद कोई पेशाब पीछे बचता है कि नहीं बचता है, वो हम सब कुछ चेक करते हैं। यदि हमें ज़रूरत पड़े तो पेशाब के रास्ते की बजाय हम स्टूल के रास्ते से स्कैनिंग के द्वारा चेक करते हैं, जिसको हम ट्रांसरेक्टल अल्ट्रासाउंड कहते हैं। एक स्पेसिफिक टेस्ट भी हम करते होते हैं जिसको हम पीएसए टेस्ट कहते हैं। वो एक ब्लड का टेस्ट होता है, वो करवा के भी हम इसमें डिटेक्ट कर सकते हैं कि इसमें लक्षण है कैंसर के कि नहीं।
लेकिन डॉक्टर साहब, इसके साथ साथ हम ये भी पूछना चाहेंगे कि पीएसए क्या है और ये कब और क्यों करवाना चाहिए?
पीएसए जो टेस्ट है ये एक ब्लड का टेस्ट है। आजकल देखा गया है कि मरीज कई बार खुद ही ये पीएसए टेस्ट करवा लेते हैं। तो ये चीज़ अच्छी है कि आप अपना पीएसए का टेस्ट बिना डॉक्टरी सलाह के करवा लेते हैं, लेकिन इसकी यदि रिपोर्ट में कुछ भी गड़बड़ होती है या इसकी जो मात्रा है यदि ज़्यादा पाई जाती है तो हम टेंशन में भी बहुत आ जाते हैं और हम कई बार अपने घर वालों से बात भी नहीं करते, डॉक्टर से भी छुपाते रहते हैं कि यदि उसकी मात्रा ज़्यादा तो हो सकता है हमें कैंसर हो गया और हम इसको कैंसर लेके बैठ जाते हैं। तो यहाँ मैं आपको मैसेज देना चाहूँगा कि पीएसए जो टेस्ट है वो कैंसर का स्पेसिफिक टेस्ट नहीं है। तो उसमें हम ये नहीं कह सकते कि यदि इसकी वैल्यू ज़्यादा है तो ये कैंसर हो ही गया।
इसकी नॉर्मल वैल्यू हम चार तक लेके चलते हैं, लेकिन इसके बड़े होने की मात्रा और भी बहुत कारण है, जैसे कि प्रोस्टेट की कोई इन्फेक्शन हो, प्रोस्टेट के अंदर यदि पस पड़ गई हो, पेशाब की कोई रुकावट चल रही हो, या आपको पेशाब बिल्कुल बंद हो गया हो, इन चीज़ों के कारण भी पीएसए बढ़ सकता है। या यदि हमने स्टूल के रास्ते चेक किया हो तब भी टेम्परेरी पीएसए का लेवल बढ़ सकता है। कैंसर के अंदर भी पीएसए का लेवल बढ़ सकता है। तो यानी इसके बहुत से कारण हैं। तो हमें कभी ये नहीं लेके चलना कि हमारा पीएसए का लेवल बढ़ गया तो इसका मतलब हमें कैंसर हो गया। तो आपको यदि पीएसए का लेवल बढ़ा मिल रहा है तो आपको अपने यूरोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए, अपना डिटेल एग्जामिनेशन करना चाहिए, उसकी सलाह के हिसाब से ही फिर आपको आगे चढ़ना चाहिए।
जी डॉक्टर साहब, जैसे कि हम कैंसर की बात कर रहे हैं तो हम सब जानते हैं कि इसका नाम ही बहुत बड़ा है। आ, सुनते ही आ, किसी को भी, पेशेंट को जिसको भी होता है उसको लगता है कि शायद मैं अब रहूँगा ही नहीं। तो हम ये पूछना चाहेंगे कि क्या हम इसको क्योर कर सकते हैं, क्या इसके साथ जीवन का बचाव संभव है? क्योंकि आ, वो एक माइंडसेट हो गया है पेशेंट का कि अगर मुझे कैंसर हो गया तो शायद अब मैं अभी दो महीने नहीं, साल नहीं, डेढ़ साल नहीं, दो साल में शायद रहूँ या ना रहूँ। तो आप ये ज़रूर बचाइए, बताइए, क्योंकि जो ये वाली धारणा है ना, आधी तो यही पेशेंट को बीमार कर देती।
बिल्कुल, कैंसर का नाम आते ही ऐसा लगता है कि जैसे अब ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है। घर वाले भी, खुद पेशेंट भी और साथ वालों को यही लगता है कि अब हमारे पास कुछ ही टाइम बच गया। तो यहाँ कैंसर प्रोस्टेट के लिए मैं बताना चाहूँगा कि जो कैंसर प्रोस्टेट है ये ऐसा कैंसर नहीं है जैसे कि नॉर्मली बाकी कैंसर बिहेव करते हैं। इसको पैदा होने में भी सालों साल लगते हैं, इसको बढ़ने के लिए भी सालों साल चाहिए। तो हमारे डॉक्टर्स में एक धारणा है, हम कहते हैं कि यदि भगवान ने आपको कोई कैंसर देना ही देना है और यदि आपके पास चॉइस हो कि हमें कौन सा कैंसर मिल सकता है, तो हम ये कहते हैं कि आप चॉइस दीजिए कैंसर प्रोस्टेट की। वो हम क्यों कहते हैं? सिर्फ इसीलिए क्योंकि ये कैंसर होके भी कैंसर की तरह बिहेव नहीं करता। आपके पास बहुत टाइम होता है कि आप इस कैंसर की रोकथाम कर सकते हैं, इसको स्टेज के हिसाब से इसको क्योर भी कर सकते हैं, ख़त्म भी कर सकते हैं शरीर से। तो यानी कैंसर प्रोस्टेट यदि आपकी बॉडी में पाया जाता है तो आपको डीमोटिवेट कभी नहीं होना। आपको ये लेके चलना है कि मैं नॉर्मल हूँ, मैंने सही टाइम पे इसका इलाज कराना है, डॉक्टर को दिखाते रहना है, तो हम इसको क्योर भी कर सकते हैं। अब जो हमने क्योर करना है वो हम तभी कर पाएंगे जब हमें इसकी स्टेज का पता हो। हमने इसकी सारी इन्वेस्टिगेशंस करवा ली, पीएसए भी करवा लिया, अल्ट्रासाउंड भी करवा लिया। तो यदि हमें लगता है कि हमारे कैंसर जो है उसके लक्षण लग रहे हैं, चाहे वो अल्ट्रासाउंड पे चल लग रहे हैं, चाहे हम स्टूल के रास्ते चल चेक कर रहे हैं उस पर लग रहे हैं, या पीएसए बढ़ा हुआ है, तब हम प्रोस्टेट की बायोप्सी करते हैं। प्रोस्टेट की जो बायोप्सी है वो हम अल्ट्रासाउंड मशीन के द्वारा चेक करते हुए सुई से छोटे छोटे पीस लिए जाते हैं। ये कोई मेजर चीज़ नहीं है। और इसमें यह भी बताना चाहूँगा कि आम जो लोगों में धारणा है कि शायद कैंसर को सुई से छेड़ा जाए तो कैंसर बढ़ सकता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कैंसर जब तक डिटेक्ट नहीं हम करेंगे, कंफर्म नहीं करेंगे, हम उसका इलाज नहीं शुरू कर सकते। और सुई लगाने से कैंसर बिल्कुल नहीं बढ़ेगा। आपको ये जांच करानी चाहिए। ये ओपीडी बेस पे होती है, इसके लिए कोई खाली पेट नहीं रहना होता। आप आएंगे, जांच कराएंगे और उसी दिन आप वापस जा सकते हैं। इस जांच की जो रिपोर्ट आती है, यदि उसके अंदर कैंसर कंफर्म आता है तब हम आपकी स्टेज को कंफर्म करते हैं। स्टेज के लिए आजकल हमारे पास पेट स्कैन की फैसिलिटी है। पेट स्कैन में हम सिर से लेकर पैर तक आपके कैंसर के लक्षण कहाँ कहाँ तक पहुँचे हुए हैं वो डिटेल्स हमें पता लगती है। और यदि वो कैंसर के लक्षण शुरुआती हैं तो हम इसको शुरुआती स्टेज लेके चलते हैं, और यदि उसके कैंसर के लक्षण आगे बढ़ चुके हैं तो ये स्टेज एडवांस स्टेज होती है। इसमें यदि आपकी इनिशियल स्टेज है, शुरुआती स्टेज है, तब हमारे पास कई ऑप्शंस होती हैं। ऑप्शंस में यदि आपकी उम्र ज़्यादा है और साथ ही साथ आपकी कैंसर की जो रिस्क फैक्टर्स हैं वो कम हैं, तो कई बार हम वेट एंड वॉच भी कर सकते हैं, यानी कि आपकी हम सिंपल पीएसए स्क्रीनिंग या टेस्ट करवा के ये चेक करते रहते हैं कि आपके कैंसर के लक्षण किस स्पीड से बढ़ रहे हैं। यदि वो कोई दिक्कत नहीं कर रहे तो हम सिंपल आपको ऑब्जर्व करते रहते हैं। और यदि हमें लगता है कि कैंसर की स्टेज जो है वो चाहे वो इनिशियल है लेकिन आप फिट हैं, आप चाहते हैं कि कैंसर को छुटकारा डाला जाए, तब हम आप ऑपरेशन करके इस कैंसर को शरीर से निकाल भी सकते हैं। इसमें हम पूरे गदूदों को दूरबीन के रास्ते से या चीरे के रास्ते से या रोबोटिकली भी इसको सर्जरी करके पूरे के पूरे कैंसर को हम बाहर निकाल सकते हैं, इस कैंसर से छुटकारा पाया जा सकता है। लेकिन यदि ये स्टेज आगे की है, पेट के अंदर कोई गिल्टियाँ बन चुकी हैं, इधर उधर ये फैल चुका है, तब ऐसे केसेस में हमारे पास हार्मोन थेरेपी है। हार्मोन थेरेपी जो है वो कोई कैंसर की थेरेपी, वो कीमोथेरेपी नहीं है। वो बेसिकली आपके कैंसर को बढ़ने से रोकेगी, इसकी रोकथाम करेगी, उसको क्योर करेगी। साथ हमारे पास रेडिएशन की भी ऑप्शन है जिसमें हम सिक्के लगाए जाते हैं कैंसर वाली जगह पर, वो भी आपके कैंसर की रोकथाम के लिए बहुत ही मददगार प्रूव होती है। फिर भी यदि हमें लगता है कि कैंसर आगे तक बढ़ चुका है, इधर उधर जा चुका है, तो ऐसे केसेस में कई बार हमें कीमोथेरेपी की भी ज़रूरत पड़ती है। तो ये जो अलग अलग ऑप्शन हमारे पास प्रेजेंट हैं, इसके बेस पे हम आपको क्योर भी कर सकते हैं, प्लस आपका लाइफ स्पैन भी बढ़ा सकते हैं। जो भी कैंसर के कारण दिक्कतें आनी हैं उनको हम कंट्रोल भी कर सकते हैं।
आ, बिल्कुल सर ने डॉक्टर साहब ने ट्रीटमेंट ऑप्शंस भी जो हैं साथ के साथ बताए हैं और साथ में ये भी बताया है कि अगर आपको ये पता लग जाता है कि आपको प्रोस्टेट कैंसर है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आप डॉक्टर के पास आएँ, अपना प्रॉपर डायग्नोज करवाएं और फिर जो भी ट्रीटमेंट डॉक्टर साहब के द्वारा शुरू किया जाता है उसको रेगुलर बेसिस पर टाइम टू टाइम लेंगे तो इससे हम जल्दी छुटकारा पा सकते हैं। और डॉक्टर साहब इसी से जुड़ा हुआ एक प्रश्न है कि एक प्रॉब्लम और है बीपीएच, तो हम बीपीएच और प्रोस्टेट कैंसर में अंतर कैसे करेंगे, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट्स जो हैं वो इस बात से भी घबरा जाते हैं।
जैसे मैंने बताया कि जो बीपीएच है, जिसको हम बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया कहते हैं, ये उम्र के साथ प्रोस्टेट के अंदर जो विकार होता है, जो उसका साइज़ बढ़ता है, उसको हम बीपीएच कहते हैं। इसके अंदर कैंसर के लक्षण नहीं होते, लेकिन यदि वो साइज़ कैंसर के कारण बढ़ा है तो उसमें जब हम पीएसए टेस्ट करवाएंगे या सुई के द्वारा जांच कराएंगे या एमआरआई पर या अल्ट्रासाउंड में हमें लगता है कि प्रोस्टेट के अंदर गिल्टी आ रही हैं, तब हम इसको कैंसर प्रोस्टेट की तरह लेके चलेंगे। तो बेसिकली हमने जो बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया और कैंसर प्रोस्ट-, कैंसर प्रोस्टेट को डिफ्रेंशिएट करना है तो उसके लिए हमारे पास तीन चीज़ें ही हैं, जिसमें हम स्टूल के रास्ते उसको चेक करें, चेक करने के साथ साथ हम पीएसए चेक करवाएं और तीसरा अल्ट्रासाउंड पे या एमआरआई पे इस चीज़ को देखें। और ज़रा सा भी शक होने पर हम इसको हंड्रेड परसेंट कन्फर्म करने के लिए प्रोस्टेट की बायोप्सी करें, उसके हिसाब से हम इसका इलाज करेंगे।
जी आ, तो सर क्या लगता है कि बीपीएच पेशेंट को प्रोस्टेट कैंसर होने की संभावना रहती है, कम रहती है, ज़्यादा रहती है या नहीं होती है?
ऐसी कोई संभावना नहीं देखी गई कि बीपीएच वाले पेशेंट को कैंसर होने की संभावना ज़्यादा रहती है या कम रहती है, तो वो दोनों की इटियोलॉजी डिफरेंट है। हम दोनों को अलग-अलग तरह की तरह ट्रीट करते हैं, दोनों के टेस्ट चाहे ओवरलैप करते हैं, लेकिन उसको डिफ्रेंशिएट करके हम उनको अलग-अलग तरह की तरह ट्रीट कर सकते
जी आ, हम डॉक्टर साहब से बात कर रहे हैं आज प्रोस्टेट कैंसर की, जो कि मेल मेंबर्स में पाया जाता है और ख़ास तौर पर 60 से 70 साल की उम्र के मेल मेंबर्स में डॉक्टर साहब ने जैसे बताया है कि ये बढ़ सकता है। तो हमें अपना ध्यान रखने की, वैसे भी कहा जाता है कि बड़ी उम्र में ध्यान रखने की ज़रूरत होती है, लेकिन इस टाइम ख़ास ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। तो हम डॉक्टर साहब से एक मैसेज भी जो है इस बारे में भी और वैसे भी ज़रूर लेना चाहेंगे।
हैं। बिल्कुल।
जी डॉक्टर साहब।
तो आज जैसे हमारा फोकस था कैंसर प्रोस्टेट पे, तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि ये कैंसर होके भी कैंसर नहीं है। कोई भी शरीर में कैंसर है, चाहे वो प्रोस्टेट का है चाहे कोई भी कैंसर है, तो उसमें हमारी अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। जैसे कि हम कहते हैं कि prevention is better than cure, तो हम यही चाहेंगे कि आप सभी अवेयर रहें, आप भी अवेयर रहें, अपने साथ वालों को भी, अपने घर वालों को भी अवेयर रखें चाहे फीमेल्स हैं चाहे मेल्स हैं, जो जो कैंसर्स हमारे बॉडी में हो सकते हैं उनके लिए कुछ स्क्रीनिंग टेस्ट होते हैं। जैसे कि मैंने आपको प्रोस्टेट के लिए बताया पीएसए टेस्ट। तो यदि किसी की फैमिली हिस्ट्री में कैंसर प्रोस्टेट है तो उनके जो बच्चे मेल्स हैं जब वो बड़े होते हैं थर्टी फाइव फोर्टी के पास जाते हैं तो उनको ईयरली अपना ये पीएसए स्क्रीनिंग करवाना चाहिए, ताकि यदि उसके लक्षण आए तो हम उन्हीं को इनिशियल इनिशियल स्टेज पे ही कंफर्म करके उसको ख़त्म कर सकें। तो ऐसे ही कई टेस्ट और भी हैं जो अलग अलग कैंसर्स के लिए होते हैं। तो उस सभी के लिए आपको अपनी अवेयरनेस रखनी चाहिए, अपने निजी डॉक्टर से मिलना चाहिए, ताकि बीमारी की शुरुआत में ही उसको कंट्रोल करके हम उसको ख़त्म कर सकें।
जी आ, बाकी तो हम यही कहेंगे कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। कोई भी बीमारी हो, मेंटली स्ट्रांग जब तक आप नहीं होगे तब तक उस बीमारी से छुटकारा नहीं पा सकते। क्यों डॉक्टर साहब?
बिल्कुल जी, बिल्कुल।
हाँ, और इसलिए हम यही कहते हैं कि आप सबसे पहले तो अपनी सेहत का ध्यान रखें, बाकी सब बातें बाद में है। सेहत अच्छी है तो सब कुछ अच्छा है, आप मेंटली स्ट्रांग हैं तो कोई छोटी सी प्रॉब्लम भी होगी ना, वो छोटी ही रह जाएगी, कभी भी ज़्यादा बड़ी नहीं होगी। तो आज डॉक्टर साहब से बात करके हमने जाना कि प्रोस्टेट कैंसर क्या है, क्या लक्षण है, कैसे इसे क्योर किया जाता है। इसके लिए हम डॉक्टर साहब का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। डॉक्टर साहब, आपने समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद आप सभी।